नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे की नाइस टैबलेट का उपयोग किन कंडिशन्स में किया जाता है, नाइस टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और नाइस टैबलेट की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं और यह भी डिस्कस करेंगे की नाइस टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन कंडिशन्स में नाइस टैबलेट को लेना रेकमिंदेड नहीं होता है, नाइस टैबलेट का उपयोग दर्द और सूजन को कम करने के लिए किया जाता है, यदि आपके शरीर पर कोई चोट लगने की वजह से सूजन आ गई है, तो नाइस टैबलेट दर्द के साथ साथ सूजन को भी कम करती है, इसके अलावा नाइस टैबलेट का उपयोग सिरदर्द होने पर, मास पेशियों में दर्द होने पर, जोडों में दर्द होने पर, दातों म की सूजन को कम करने के लिए भी नाइस टैबलेट का उपयोब किया जाता है नाइस एक ब्रैंड नेम है नाइस टैबलेट के अंदर सॉल्ट कमपोजीशन निमसुलाइट 100 mg होता है दोस्तों खृपया वीडियो को लाइक करना नग भूलें अब हम डिसकस करेंगे कि नाइस ट टैबलेट को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं कुछ व्यक्तियों को डॉक्तर केवल दर्द होने पर ही नाइस टैबलेट को लेने की सलाह देते हैं नाइस टैबलेट की खुराक उम्र शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इस से अलग भी हो सकती है इसलिए नाइस टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए और डॉक्तर की सलाह के बिना नाइस टैबलेट को नहीं लेना चाहिए अब हम डिसकस करेंगे कि नाइस टैबलेट की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं लंबे समय तक नाइस टैबलेट को लेने से किड्नी वर लिवर डैमेज हो सकते हैं और शरीर में खून की कमी हो सकती हैं इसके अलावा लंबे समय तक या ज्यादा खुराक में नाइस टैबलेट को लेने से पेट में ब्लीडिंग पेट में अलसर या गेस्ट्रोइंते करने से दिल का दौरा और लक्वा लगने का रिस्क भी अधिक हो जाता है। अगर आप नाइस टैबलेट का सेवन कभी कभार करते हैं, तो ऐसे में ज्यादातर व्यक्तियों में कोई side effects नहीं होते हैं। अगर आप नाइस टैबलेट को दिन में कई बार या ज्यादा लंबे सम और किन कंडिशन्स में नाइस टैबलेट को लेना रेकमेंडेड नहीं होता है। तो ऐसे व्यक्तियों को नाइस टैबलेट का सेवन नहीं करना चाहिए। और इसके बारे में डॉक्टर को भी पताना चाहिए। अब हम जानेंगे कि क्या प्रेगनेंट महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं नाइस टैबलेट को ले सकती है या नहीं। प्रेगनेंट महिलाओं के लिए नाइस टैबलेट का सेवन करना रेकमें डेड़ नहीं है। और जो महिलाएं स्तनपान करा रही है उनके लिए भी नाइस टैबलेट का सेवन करना सुरक्षित नहीं है। इसलिए डॉक्तर की सलाह के बिना प्रेगनिंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को नाइस टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका नाइस टैबलेट से समबन्धित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करेंगे।